Python सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें।
PythonProgramming में आज का हमारा टॉपिक है Constructor. इस वीडियो में हम जानेंगे कि Constructor क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है और Constructor यूज़ करने का मेन पर्पस क्या है, हम क्यों Constructor को यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम में। इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे प्रैक्टिकल प्रोग्राम के साथ। लेकिन सबसे पहले Constructor होता क्या है, अगर एग्जाम में पूछ दे या इंटरव्यू में तो आपको क्या बोलना पड़ेगा। Constructor is a special type of function that gets automatically called when object of class is created. जब हम किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं ना, तो ये Constructor अपने आप कॉल हो जाता है, हमको कॉल नहीं करना पड़ता है मैनुअली Constructor को, ये अपने आप कॉल हो जाता है। इसी वजह से Constructor एक स्पेशल फंक्शन है। स्पेशल फंक्शन क्यों? क्योंकि इसको कॉल नहीं करना पड़ता, ये अपने आप कॉल हो जाता है जब हम क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। तो ये हो गया Constructor क्या होता है। लेकिन इंटरव्यू में आपसे क्या पूछेगा कि what is the purpose of constructor, ठीक है, Constructor यूज़ करने का पर्पस क्या है, तो आपको सिंपली वहाँ पे बोलना है the main purpose of constructor is to create and initialize the object. Constructor object create भी करता है और उसको इनिशियलाइज भी करता है, यही मेन पर्पस होता है Constructor यूज़ करने का, ठीक है। अभी Constructor को हम Python में डिफाइन कैसे करेंगे, कैसे क्रिएट करेंगे Constructor को। सबसे पहले तो Constructor किसी भी क्लास के लिए क्रिएट होता है, ठीक है, आपको एक बात ये याद रखना है। तो मान लीजिए हमारे पास कोई एक क्लास है, उस क्लास में अगर हमें Constructor क्रिएट करना है तो सिंटैक्स क्या होगा, आपको लिखना है डिफ। डिफ एक कीवर्ड है, जैसे हम नॉर्मल फंक्शन को क्रिएट करने के लिए यूज़ करते हैं, Constructor क्रिएट करने के लिए भी हम डिफ यूज़ करेंगे। उसके बाद आपको स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट में डबल अंडरस्कोर यूज़ करना है और बीच में आपको लिखना है इनिट, ठीक है, इनिट मतलब इनिशियलाइजेशन। तो यहाँ पे इनिट जो हमारा है यही है हमारा Constructor. अगर आप डबल अंडरस्कोर के साथ इनिट लिखते हैं और यहाँ पे एक सेल्फ पैरामीटर पास करते हैं और यहाँ अंदर में कुछ भी कोड लिख रहे हैं, तो यही होगा आपका क्या, Python का Constructor, ठीक है। और यही Constructor अपने आप कॉल होगा जब हम क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, ओके। तो यहाँ पे हम दो तीन बात आपको याद दिला दे रहे हैं कि आपको क्या याद रखनी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सेल्फ लिखा हुआ है पैरेंथेसिस में, तो ये सेल्फ क्या है, सेल्फ एक रेफरेंस आर्ग्यूमेंट है, ठीक है। इसका काम क्या होता है कि अगर मान लीजिए इस Constructor के अंदर यहाँ पे हम कुछ कोड लिख रहे हैं, हम कुछ वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, अगर उस वेरिएबल में हमें कुछ भी वैल्यू असाइन करना है तो हम इस सेल्फ के थ्रू ही उसमें कर सकते हैं। विदाउट सेल्फ के हम उसमें वैल्यू इनिशियलाइज नहीं कर सकते, जो भी वेरिएबल हम Constructor के अंदर क्रिएट करेंगे। या फिर कोई वेरिएबल क्लास में डिफाइंड है, उसको हमें इस Constructor के अंदर एक्सेस करना है तो उसे भी हम इस सेल्फ के थ्रू ही कर सकते हैं, ठीक है। सेल्फ क्या होता है, करंट ऑब्जेक्ट को पॉइंट करता है, तो जैसे ही हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे वो सीधा सेल्फ को कॉल करेगा और सेल्फ के थ्रू वैल्यू भी हम इनिशियलाइज कर सकते हैं और वेरिएबल को एक्सेस भी कर सकते हैं इस Constructor के अंदर, ओके, तो अभी हम चलिए आपको एक प्रैक्टिकल शो कर रहे हैं जिसमें हम ये दिखाएंगे कि Constructor कैसे क्रिएट करते हैं और कैसे Python के हर एक प्रोग्राम में एक बाय default constructor होता है। अगर हम क्रिएट करेंगे तो भी, और अगर हम क्रिएट नहीं करते हैं तो Python कैसे अपने से बाय default constructor क्रिएट कर देता है जो कि हमें शो नहीं होता है। तो इन सभी चीज़ों को चलिए प्रैक्टिकली हम प्रूव करके देते हैं कि कैसे हर एक प्रोग्राम में एक default constructor होता है।
सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, अपने इस प्रोग्राम में एक क्लास क्रिएट कर लेते हैं, क्लास ए। ठीक है, अभी इस क्लास ए के अंदर हम कुछ भी कोड नहीं लिखेंगे, तो हम यहाँ पे बस पास लिख देंगे। पास का मतलब अभी हम कुछ भी कोड नहीं लिखेंगे, जस्ट प्रोग्राम को हम रन करना चाहते हैं ऐसे ही। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्लास ए का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। तो ऑब्जेक्ट क्रिएट और इनिशलाइज करने के लिए हमारे पास Constructor का होना बहुत ज़रूरी है। विदाउट Constructor ना ही हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं, ना ही इनिशलाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैं लिख रहा हूँ ना ए और ये पैरेंथेसिस, यही क्या है, यही है Constructor. ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, इसको इनिशलाइज कर दे रहे हैं एक वेरिएबल में। तो यहाँ पे ये जो राइट साइड में लिखा हुआ है ये Constructor, विदाउट इसके हम क्लास ए का ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं कर सकते। और देखो हम इसको क्रिएट करने के बाद इनिशलाइज भी कर रहे हैं ओबीजे में। ठीक है, तो क्लास ए का ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया है। अब अगर इस प्रोग्राम को हम सेव करें और रन करें तो इसका आउटपुट आप देखिएगा कुछ भी यहाँ पे आउटपुट नहीं आया है, क्योंकि हम कुछ भी टास्क परफॉर्म नहीं किए हैं, ना ही कुछ प्रिंट किए हैं, इसीलिए ये ब्लैंक है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि हमारे इस क्लास ए के अंदर एक Constructor है, यहाँ पे एक Constructor क्रिएटेड है, Python ने क्रिएट किया हुआ है, लेकिन हमें शो नहीं हो रहा, तो क्या आप उस बात को मानेंगे? नहीं मानेंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिकली आपको चलिए शो करके दिखा देते हैं कि अभी भी Constructor है हमारे प्रोग्राम में। अगर हम खुद का मान लो एक default constructor यहाँ पे क्रिएट कर लें, ठीक है, ये हमने खुद का default constructor क्रिएट कर लिया with self parameter. Self parameter इसलिए लिखे हैं ताकि इन फ्यूचर हम इस क्लास ए में कोई मेंबर क्रिएट करें तो उसको हम एक्सेस कर सके सेल्फ के थ्रू इस Constructor के अंदर। ठीक है, अब इस Constructor के अंदर अभी अभी हम कुछ भी कोड नहीं लिखेंगे, जस्ट हम पास लिख दिए हैं। ठीक है, अभी भी कुछ भी कोड हम नहीं लिख रहे हैं। तो अगर हम प्रोग्राम को सेव करके रन करें तो अभी भी आप देखो सेम आउटपुट आया है, कुछ भी नहीं। तो इसका मतलब जब अभी हमने खुद का Constructor क्रिएट कर दिया फिर भी कुछ आउटपुट नहीं आया, और जब फर्स्ट टाइम ये वाला लाइन नहीं था, ये Constructor हम क्रिएट नहीं किए थे, फिर भी सेम कुछ भी आउटपुट नहीं आया था। तो इसका मतलब उस टाइम भी ये Constructor था और अभी भी ये Constructor है।
ठीक है। तो इससे ये प्रूफ होता है कि Python के हर एक क्लास में एक default constructor होता है, क्योंकि विदाउट Constructor ये ऑब्जेक्ट का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं रहेगा, ना ही ये ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा ना ही इनिशियलाइज होगा। तो अभी आपके माइंड में एक क्वेश्चन आता होगा कि जब Python खुद से default constructor ऐड कर देता है क्लास में, तो हम खुद का Constructor क्यों क्रिएट करें? ठीक है, ये क्वेश्चन आता होगा आपके माइंड में। तो हम खुद का Constructor इसलिए क्रिएट करते हैं, मान के चलो मेरा रिक्वायरमेंट है कि Constructor के अंदर मुझे ऐड टू नंबर करना है, या फिर कोई वैल्यू मुझे प्रिंट करनी है Constructor के अंदर अपने टास्क के अकॉर्डिंग। तो क्या Python हमें Constructor प्रोवाइड कर रहा है तो क्या उसके साथ हमें वो कोड करके भी देगा ऐड टू नंबर का, या फिर हमारा जो भी रिक्वायरमेंट है वो Constructor के साथ हमारे कोड को भी करके देगा? नहीं, Python जस्ट हमें एक एम्प्टी Constructor प्रोवाइड करता है, बिल्कुल इतना ही जो अभी स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। लेकिन अब हम खुद का Constructor क्रिएट किए हैं तो हम यहाँ पे कुछ भी टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। मान लो मुझे एक वेरिएबल क्रिएट करना है और इसमें मैंने वैल्यू इनिशियलाइज कर दिया Ankush, और इस वैल्यू को मुझे प्रिंट करना है, तो मैं प्रिंट फंक्शन के थ्रू क्या कर सकता हूँ, इस नेम को प्रिंट कर सकता हूँ। प्रोग्राम को रन करेंगे, यहाँ पे Ankush प्रिंट हो जाएगा। तो खुद का Constructor क्रिएट करने का एडवांटेज यही होता है कि हम अपना टास्क परफॉर्म कर सकते हैं Constructor के अंदर, अपने अकॉर्डिंग का वैल्यू प्रिंट कर सकते हैं, टास्क ले सकते हैं। ठीक है, अब अगर मान लो मैंने आपको बोला था ये सेल्फ हम लिखते हैं ताकि हम क्लास के अंदर मेंबर को एक्सेस कर सके, तो ये जो नेम है ये Constructor का ही मेंबर है, इसीलिए इसको एक्सेस करने के लिए सेल्फ का कोई नीड नहीं है। अगर आप सेल्फ लिख भी देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, फिर भी आप वैल्यू को एक्सेस कर पाएंगे। प्रोग्राम को सेव करके अगर रन करें, देखिए, लेकिन यहाँ पे अगर हम नहीं भी लिखेंगे फिर भी हमारा काम हो जाएगा। अब अगर हम क्लास में ही एक मेंबर क्रिएट कर ले और उसमें वैल्यू दे दे टेन, ठीक है, ये क्लास का मेंबर है, और उसको हम यहाँ पे एक्सेस करें नेम के साथ, अगर मान लो हम एक्सेस करना चाह रहे हैं किसको, एज को, ठीक है, एज को एक्सेस कर रहे हैं, प्रोग्राम को सेव करें और रन करें, तो यहाँ पे आप देखिएगा आ, आपको एरर थ्रो करेगा। यहाँ पे देखिए एरर थ्रो कर दिया, name age is not defined, ये एज not defined बोल रहा, तो एज क्लास का मेंबर है तो उसको हम इस सेल्फ के थ्रू ही यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। तो अगर हम लिख दें सेल्फ डॉट एज और प्रोग्राम को सेव करें और रन कर दें, यहाँ पे देखो Ankush भी प्रिंट हुआ है और हमारा एज का वैल्यू भी प्रिंट हुआ है। तो सेल्फ क्या करता है, करेंट ऑब्जेक्ट को पॉइंट करता है, ठीक है, इसको, तो ये करेंट ऑब्जेक्ट का ही पार्ट है, एज क्लास का मेंबर है और ये क्लास का ही ऑब्जेक्ट है, इसीलिए इसको एक्सेस करने के लिए ये रेफरेंस पैरामीटर का हमें नीड हो रहा है। और ये कोई भी हमारे द्वारा किया हुआ पैरामीटर नहीं है, क्रिएट किया हुआ पैरामीटर नहीं है, ये सेल्फ पैरामीटर है, रेफरेंस पैरामीटर है, जिसका मेन मकसद होता है इन मेंबर्स को एक्सेस करना किसी भी फंक्शन के अंदर Python में।
तो इस वीडियो में हमने आपको शो किया कि कैसे Python के हर एक क्लास में एक Constructor होता है। अगर हम क्रिएट करें तो ठीक, नहीं करते हैं तो Python बाय डिफ़ॉल्ट क्रिएट कर देता है। उसके बाद हमने आपको ये भी बताया कि खुद का Constructor क्रिएट करने का एडवांटेज क्या होता है, क्यों करें अगर Python खुद से कर देता है। Python बस हमें एम्प्टी Constructor क्रिएट करके देगा, उसमें कोड करके नहीं देगा। लेकिन अगर हम खुद का Constructor क्रिएट करेंगे तो हम इस तरीके से अपने टास्क को भी Constructor के अंदर परफॉर्म कर सकते हैं। अभी एक और लास्ट हम आपको एक चीज़ और शो कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। इस लाइन को भी हम रिमूव कर दें। अभी यहाँ पे हम सिंपली क्या कर रहे हैं, एक मैसेज ही जस्ट प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है। हमने एक Constructor क्रिएट किया, उसमें हमने एक मैसेज प्रिंट कर दिया Ankush. अब इसी क्लास के अंदर हम एक और Constructor क्रिएट कर दें अगर, ठीक है, और इसमें वैल्यू हम चेंज कर दें अंकित। तो अभी प्रोग्राम को सेव करके हम रन करेंगे तो आउटपुट क्या आएगा, क्या आप बता सकते हैं? Ankush प्रिंट होना चाहिए या फिर अंकित या फिर दोनों प्रिंट हो जाना चाहिए। तो प्रोग्राम को चलिए रन करते हैं। तो यहाँ पे देखो अंकित प्रिंट हुआ है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि अगर आप एक क्लास के अंदर मल्टीपल default constructor क्रिएट कर रहे हैं तो वो लास्ट वाले को ही प्रायोरिटी देगा, लास्ट वाले को ही कॉल करेगा, ठीक है।
अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ Constructor के बारे में कि Python में कितने टाइप्स के Constructor होते हैं। टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है default constructor. default constructor क्या होता है, जिसमें कोई भी पैरामीटर नहीं होता है। parameterized constructor ये हमारा सेकेंड टाइप हो गया। parameterized constructor में हम Constructor से वैल्यू पास कर सकते हैं। तो आने वाले वीडियो में हम क्या करेंगे, इन दोनों को कवर करेंगे कि default constructor को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे हम, parameterized constructor को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं Python में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा।